जाप सनरक्षक पप्पु यादर ने सीयम नितीश पर हमला करते हुए कहा सम्विधान से किसको खत्रा है और कौन आरक्षन को खत्म करना चाहता है जो लोग लंबे समय तक केंद्र और राजी में शाशन किया है उनके मूँ से ऐसी बाते शोभा नहीं देती जोनने कभी सम्विधान को तबज़ो नहीं दिया वे कहते हैं सम्विधान खत्रे में है अप राधियों के साथ मंच साजा करते हैं आरक्षन के नाम पर नेता लोग वोट की राजनीती करते हैं SCST, OBC और स्वन के सामाल पर हिंदू होता है या जब वोट के बाद आती है तो SCST, OBC, EBC याद आता है बिहार के नेता भै और डर का माहौल बना कर रखे हैं बिहार को नासूर बनाने में इन लोगों का सबसे बड़ा हाथ है हिंदूस्तान में आरक्षन और सम्विधान को कोई चालेंज नहीं कर सकता है बिहार के विपक्ष अपने मूमिया में ठूप बन रहे हैं मेरा चार सवाल है नितिजदी और विपक्ष से पहला सवाल कि आरक्षन और सम्विधान को किस से खत्रा है और कौन खत्म कर रहा है चुनोवी मोसम में बार बार ये राजनेतिक दल जो मंडल कमिशन के 5% आरक्षन को भी 15 साल और 17 साल सब्ता में रहने के बाद नहीं किया फिर वो समाज के कमजोर बंचित पिछना ती पिछना को धिभर्वित क्यों करता है देश के प्रधान मंत्री भी कहते है कोई बायका लाला आरक्षन खत्म नहीं करेगा देश के बीजेपी के अध्यक्स कहते है कोई मायका लाला आरक्षन खत्म नहीं करेगा और जिससे नितिश कुमार को दर है वो गटबंधन करके 2020 का मेज़ खेलते हैं वीपक्स के नेता ट्विटर वाई वो कहते हैं कि सम्मिधान खत्रे में है जिन लोगों ने कभी सम्मिधान को दबज्जो ने दिया वही कह रहा है सम्मिधान खत्रे में है बड़ी बड़ी अपरादी माप्या जिसके मंज़ पर हो जो सम्मिधान को कानूर को दाग पर रख करके सब कुछ लूट ले तो ये आरक्चन जैसी चीजों को खड़ा कर नपरत की दिवार ये दोनों ब्यक्ति खड़ा करता है ये मेरा आरोप है कि ये भोट की राजनिती के लिए ये उन्माद पैदा कर रहा है और नितिश कुमार जी से मेरा सीधा सवाल है कि गिरिदाजी अस्वानी चोवे जो लो सुप्रिम कोट पर सवाल खड़ा कर चुके हैं केरल के सवाल पर अमित साजी ने सुप्रिम कोट पर सवाल खड़ा कर दिया अभी आयुद्या के सवाल पर जब सर्वो चन्याले के पेंच नहीं या कहा कि मेरी प्रात्मिक्ता कुछ और है फिर ये सवाल खड़ा करना मेरा सवाल है कि रिराज और इन लोगों से स्टी एसी और स्वाल के सवाल पर स्टी एसी हिंदू होता है या नहीं